जहां आज लोग पढ़ लिख कर बड़ी बड़ी नौकरी के ख्वाब देखते हैं और उसको पूरा करने के लिए कई इंटरव्यू देते हैं ताकि एक अच्छी सी नौकरी मिल जाए और जीवन सेट हो जाए। वहीं मनसुख कुशवाहा ने पढ़ाई पूरी कर खेती को ही अपना करियर बनाया है। ज्ञात हो कि AMARPATAN के ग्राम लालपुर में मनसुख कुशवाहा बीएससी फाइनल की पढ़ाई पूरी कर नौकरी ना कर खेती को ही अपना आइडियल मानकर खेती में लग गई। मनसुख कुशवाहा के पास आधा एकड़ जमीन थी जिसमें अनाज ना बोकर जैविक खेती के द्वारा कई प्रकार की सब्जियां लगाई, जिससे उपज भी ज्यादा हुई। सब्जियों को मार्केट में बेचने लगे, जिनमें मुनाफा भी अच्छा हुआ, जिसने कई वर्ष बीत जाने के बाद आधा एकड़ जमीन से आज उनके पास आठ एकड़ जमीन, बारह भैंस एवं अच्छा पक्का मकान बना हुआ है। जैविक खाद खुद अपने घर में बनाकर खेतों में डालते हैं। इन सभी का आइडिया कृषि विभाग के द्वारा यह समय समय में लेते रहते हैं और कृषि विभाग के ही द्वारा बताए मार्ग पर चलते हैं, जिसका कारण कि आज यह सफल हो गए। मनसुख कुशवाहा को राष्ट्रीय ऋषि नानाजी संस्था के द्वारा एवं कृषि विभाग सतना जिला के द्वारा 2016 एवं 17 में सर्वश्रेष्ठ कृषि सम्मान से सम्मानित किया गया।
वर्षाकालीन सब्जियाँ और ठंडी में बोई जाने वाली हर प्रकार की सब्ज़ी मिलती है, जैसे गोभी, बैगन, टमाटर, चुकंदर, गाजर, ब्रोकली, भाजी सब्जियाँ जितने जितने प्रकार की सब्जियाँ हमारे खेत में हम कोशिश करते हैं कि सभी सब्जियाँ हमारे खेत में तैयार हो और जैविक विधि से तैयार करते हैं। इसके लिए हम अपना नाडेप टाँका भी बनाए हुए हैं। कृषि विभाग से हमको अनुदान मिला था नाडेप टाँका वर्मी कंपोस्ट तैयार करने के लिए शुरू शुरू में मिला था। और इस समय इस वर्ष अभी तो उद्यानिकी से हमको नाडेप टाँका का वर्मी कंपोस्ट के लिए नए तरीके से मिल गए हैं। और जितना गोबर का हम पशुपालन के पशुपालन करते हैं, खेती भी करते हैं और सब्जी उत्पादन भी करते हैं और फलदार पौधों की भी खेती करते हैं। हम सामयिक खेती करते हैं।
बड़ा फायदा यह है कि शुद्ध सब्जी, शुद्ध चीज पेट के अंदर, शरीर के अंदर जा रही है, जिससे जो अज्ञात बीमारियां आजकल लोगों को होने लगी हैं, उससे इनका एक बचाव होता है। दूसरा फायदा जो केमिकल खाद खरीदना, केमिकल कीटनाशक रासायनिक दवा लेने से पैसा व्यय करते हैं, उस पैसे को ये स्वयं बचा लेते हैं, उस पैसे का उपयोग इनका दूसरे कामों में आता है।
सर क्षेत्र के किसानों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
क्षेत्र के किसानों को संदेश ये है कि जिस तरह से हमारे मनसुख भाई खेती कर रहे हैं, खेती में थोड़ा सा उनको ध्यान देना पड़ेगा। जैसे इनका, इनके दो बच्चे, इनका पूरा परिवार खेती में लगा रहता है, मजदूरों का उपयोग समय समय पर करते हैं।